हेलो एवरीवन, JECLASSES परिवार में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मैं हूं प्रियंका शर्मा और आप मेरे साथ अप्लाइड मैथमेटिक्स पढ़ते हैं। देखिए, लास्ट सेमेस्टर में आपने मेरे साथ अप्लाइड मैथमेटिक्स फर्स्ट पढ़ा था, वैसे ही आप मेरे साथ अप्लाइड मैथमेटिक्स सेकंड पढ़ेंगे। ये सेकंड सेमेस्टर में चलाया जाता है। सभी इंजीनियरिंग ब्रांचेज में ये सब्जेक्ट चलाया जाता है, जैसे civil, electrical, mechanical, ECCS, सभी में चलाया जाता है ये सब्जेक्ट। देखिए, ला, आपने लास्ट सेमेस्टर में मेरे साथ अप्लाइड मैथमेटिक्स फर्स्ट को बहुत अच्छे से पढ़ा था। आप सभी जानते भी हैं कि क्वेश्चन पेपर जो आपका आया था एग्जाम में, वो सभी हमारा, हमने जितना भी आपको पढ़ाया था उसी में से आया था। जिस स्टूडेंट ने हमारी 15 डेज की क्लास, जो कि हमने ब्रह्मास्त्र बैच के नाम से चलाया था, इसके अलावा जो मैराथन क्लास थी, उन दोनों को, दो मैराथन क्लासेस को केवल उतना ही देखा होगा, उसने भी जो क्वेश्चन पेपर है वो अच्छे से सॉल्व कर दिया होगा, उसके भी बहुत अच्छे मार्क्स आ सकते हैं। लास्ट सेमेस्टर में आप सभी का बहुत अच्छा रेस्पॉन्स मिला, तो हम उम्मीद करते हैं सेमेस्टर में आपका पहले सेमेस्टर से भी अच्छा रेस्पॉन्स मिलेगा। आ, वैसे तो आपने सभी स्टूडेंट्स को शेयर कर दिया कर दिया होगा, आपने सभी को बता दिया होगा कि JECLASSES परिवार की तरफ से क्लासेस चलाई जा रही हैं। फिर भी यदि आपने अभी तक नहीं बताया है तो आप बता दीजिएगा अपने सभी फ्रेंड्स को। देखिए, आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम अप्लाइड मैथमेटिक्स सेकेंड का Syllabus डिस्कस करने वाले हैं। वैसे तो ये Syllabus हमारा यूपीबीटी को बेस मानकर तैयार किया गया है, फिर भी बाकी जो स्टेट्स हैं उनके स्टूडेंट्स परेशान ना हो। मैक्सिमम देखिए 70 टू 90% Syllabus जो है वो यही होता है, जो हम यूपीबीटी में पढ़ते हैं Syllabus, वही Syllabus बाकी स्टेट्स में भी है। फिर भी कुछ टॉपिक्स यदि आपके अलग हैं तो वो भी आपको मिल जाएंगे, तो उसके लिए आपको परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आ, हमारी जो JECLASSES परिवार की पूरी टीम है वो वो कोशिश करती है कि आपका कोविड कोविड जैसी जो बीमारी है उसका कोई असर ना पड़े आपकी पढ़ाई पर, आप पढ़ाई अच्छे से कर सकें। आ, तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं हम आज के Syllabus की। आ, हम आज बताएंगे आपको कि Syllabus में क्या क्या है, कितने चैप्टर्स हमें पढ़ने हैं, आ, कितने यूनिट्स हैं, किस यूनिट से कितना आने वाला है। देखिए, पेपर का जो हमारा मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन है, पेपर का पैटर्न है, वो आपको इससे पहले वाली क्लास में मिल ही गया है। आज हम आपको Syllabus बताने वाले हैं, कितने चैप्टर आपको पढ़ने हैं। देखिए, लास्ट सेमेस्टर में आप लोगों का, आप लोगों ने हमसे कहा था कि हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेजेस में क्लासेस चलाई जाएं, तो इस सेमेस्टर में आपको दोनों लैंग्वेजेस में क्लासेस मिलेंगी। आप परेशान मत होइएगा। लास्ट सेमेस्टर में आपकी मतलब आपकी शिकायत रही कि हमें इंग्लिश में क्लासेस चाहिए, आप हिंदी में प्रोवाइड करा रहे हैं। इस सेमेस्टर में आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में क्लासेस मिलेंगी सभी सब्जेक्ट्स की। इसके अलावा कुछ सब्जेक्ट्स की क्लासेस, जैसे हम यदि लास्ट सेमेस्टर की बात करें तो आपको फर्स्ट सेमेस्टर के सारे सब्जेक्ट्स मिले थे, बाकी सेमेस्टर की क्लासेस नहीं चला पाए थे हम। लेकिन इस सेमेस्टर में आपको सारी क्लासेस मिलेंगी, तो आपको कहीं और जाने की आवश्यकता नहीं है। आप केवल JECLASSES परिवार के साथ जुड़े रहिए, आपको आपकी पॉलिटेक्निक की पढ़ाई बहुत अच्छे से कराई जाएगी।
सारे सेमेस्टर की, जितने भी सेमेस्टर अब चल रहे हैं सभी ब्रांचेस की, ठीक है। तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं क्लास की। आ, सबसे पहली यूनिट देखिए, वही 50 मार्क्स का पेपर होता है, आ, ये आप जानते ही हैं, खैर ये पढ़ चुके हैं आप लास्ट लेक्चर में। यूनिट ये इस यूनिट Syllabus में, मतलब इस Applied मैथमेटिक्स सेकंड में, फर्स्ट में हमारी पांच यूनिट थी। यहाँ पर यदि हम बात करें तो हमारी चार यूनिट रह गई हैं, चार यूनिट रह गई हैं। लास्ट सेमेस्टर में हमने पढ़ा था डिफरेंशिएशन, इस सेमेस्टर में हम पढ़ेंगे इंटीग्रेशन, ठीक है। फर्स्ट यूनिट जो कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, पहली यूनिट का नाम लिखा गया है इंटीग्रल कैलकुलस फर्स्ट। ये भी आप देख पा रहे हैं, हिंदी में कहते हैं समाकलन गणित। देखो चैप्टर की यदि हम बात करें तो आपको पांच चैप्टर्स दिखाई दे रहे हैं। पहले चैप्टर का नाम है इंटीग्रेशन, समाकलन। आ, जैसे डिफरेंशिएशन होता है, डिफरेंशिएशन का अपोजिट हो जाता है समाकलन, ठीक है, मतलब इंटीग्रेशन, अवकलन का अपोजिट होता है समाकलन। आपको इस चैप्टर में क्या क्या पढ़ाया जाएगा, इस चैप्टर में आपको फॉर्मूले बताए जाएंगे, इंटीग्रेशन है क्या बेसिकली ये आपको बताया जाएगा, फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस आपको इस चैप्टर में कराए जाएंगे, ठीक है। सेकंड चैप्टर देखिए, सेकंड चैप्टर आप देख पा रहे हैं इंटीग्रेशन बाय सब्स्टिट्यूशन, सब्स्टिट्यूशन प्रतिस्थापन द्वारा समाकलन। देखो प्रतिस्थापन का मतलब होता है कि वैल्यू मान ली जाए, कोई वैल्यू रख दी जाए, ठीक है, उससे समाकलन। जैसे हमने डिफरेंशियल में टी मानकर सॉल्व किया था, ऐसे ही हम इसमें भी करेंगे। थर्ड चैप्टर, थर्ड चैप्टर हमारा आया इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स, खंडशः समाकलन। यदि दो फंक्शन मल्टीप्लाई में लिखे गए हैं तो हम उसका इंटीग्रेशन कैसे करेंगे। जैसे डिफरेंशिएशन में प्रोडक्ट रूल हमने पढ़ा था, मल्टीप्लाई वाला फॉर्मूला पढ़ा था, वैसे ही हम यहाँ पर भी पढ़ेंगे। तो यहाँ पर इसको नाम दे दिया जाता है खंडशः समाकलन, इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स, ठीक है। फोर्थ चैप्टर देखिए, फोर्थ चैप्टर का नाम आप देख पा रहे हैं इंटीग्रेशन बाय पार्शियल फ्रैक्शन, आंशिक भिन्नों द्वारा समाकलन। आंशिक भिन्न मीन्स जैसे कि आ, कह दिया, ऐसा कह दिया जाए कि कुछ वैल्यूज लिखी गई हैं फैक्टर की फॉर्म में, मतलब आ, जैसे फ्रैक्शन डिनोमिनेटर में फ्रैक्शनल फैक्टर दे दिए गए हैं, तो उन फैक्टर को हम अलग अलग करके इंटीग्रेशन कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। डिटेल में हम आपको बताएंगे जब चैप्टर पढ़ेंगे, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर देखिए, नेक्स्ट चैप्टर का नाम आप देख पा रहे हैं integration of special functions. Special function विशिष्ट फलनों का समाकलन। आ, कुछ ऐसे फंक्शंस होते हैं जहां पर हम डायरेक्ट फार्मूला लगा देते हैं, मतलब स्पेशल फंक्शन है जिनका स्पेशल फार्मूला होता है, ठीक है, बनाया जाता है, तो वो सब हम इसमें पढ़ेंगे। अब देखिए आपके माइंड में आ रहा होगा कि ये यूनिट आती कितने मार्क्स की है एग्जाम में। मिनिमम ये यूनिट आपको 14 मार्क्स की मिलेगी, बहुत ज़्यादा भी आ जाती है, 14 से ज़्यादा भी आ सकता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि 14 मार्क्स का लिखा बताया है आपको तो केवल 14 का मिलेगा, 14 से ज़्यादा का भी आ जाता है। अब यदि हम लास्ट ईयर की बात करें, लास्ट ईयर के पेपर एनालिसिस की बात करें हम 2020, आप जानते हैं कोविड 19 की वजह से 2020 में एग्जाम नहीं हो पाए थे, प्रमोट कर दिया गया था स्टूडेंट्स को। तो 2019 के पेपर में केवल ये यूनिट हमारी 32 मार्क्स की आई थी, ठीक है, 32 मार्क्स काफी होते हैं, 32 मार्क्स। इसका मतलब ये है कि कितनी स्कोरिंग यूनिट है ये, काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है उस अकॉर्डिंग ये यूनिट।
यदि हम बात करें 2018 की तो 15 मार्क्स का आया था ये, 17 में ये यूनिट 22 मार्क्स की थी, ठीक है। तो काफी इंपॉर्टेंट यूनिट है। ये यूनिट आप पढ़ेंगे अच्छे से तो ये आप अगली यूनिट को भी अच्छे से कवर कर पाएंगे। चलिए फिर हम अब बात करते हैं नेक्स्ट यूनिट की। नेक्स्ट यूनिट से पहले देखो, जितने भी स्टूडेंट्स हैं हमारे चैनल पर नए हैं, जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा अपने सभी दोस्तों को जित जिन्होंने अभी तक नहीं किया है। वैसे तो हम ये मानकर चलते हैं कि जितने भी स्टूडेंट्स हमें लगातार देख रहे हैं वो सब्सक्राइब कर चुके हैं, शेयर भी कर चुके हैं, लेकिन जिन्होंने अभी तक शेयर नहीं किया है वो शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यूनिट पर हम चलते हैं। जैसे इंटीग्रल कैलकुलस फर्स्ट है, ऐसे ही नेक्स्ट यूनिट आप देख पा रहे हैं इंटीग्रल कैलकुलस सेकंड, समाकलन गणित सेकंड। इसमें भी देखिए पहले चैप्टर की यदि हम बात करें तो डेफिनेट इंटीग्रल लिखा गया है, निश्चित समाकलन है ये। निश्चित समाकलन देखो, हमने इससे पहली वाली यूनिट पढ़ी, उसमें हमने केवल आपको इंटीग्रेशन कहा, वो इंटीग्रेशन था इनडेफिनेट इंटीग्रल, ठीक है, अनिश्चित समाकलन। यहाँ पर निश्चित समाकलन है, यदि लिमिट को बाउंड कर दिया जाए, लिमिट दे दी जाए इंटीग्रेशन की, तो उस टाइप के इंटीग्रेशन को हम कहते हैं डेफिनेट इंटीग्रल। हम जब क्लास में पढ़ाएंगे आपको डिटेल में चैप्टर तो आपको क्लियर हो जाएगा क्या डेफिनेट है क्या इनडेफिनेट है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट चैप्टर है हमारा एप्लीकेशन। जैसे डिफरेंशियल में एप्लीकेशन पढ़ी वैसे इंटीग्रेशन में भी है। एप्लीकेशन में देखिए पहला वाला है हमारा लेंथ ऑफ कर्व, ठीक है, आप देख पा रहे हैं लेंथ ऑफ कर्व, वक्रों की लंबाई। आपको कुछ बुक में मिल सकता है length of arc of curve, हम किसी भी कर्व की लंबाई कैसे निकालेंगे, ठीक है। डिटेल डिस्कशन हम चैप्टर जब पढ़ेंगे तब करेंगे। सेकंड है एरिया बाय इंटीग्रेशन, एरिया मतलब क्षेत्रफल कैसे निकालना है किसी भी कर्व का। थर्ड है हमारा volume and surfaces of solids, ठोसों का आयतन हमें कैसे निकालना है इंटीग्रेशन की हेल्प से, और सरफेस एरिया जैसे वक्र पृष्ठ हम कहते हैं, संपूर्ण पृष्ठ कहते हैं, वो कैसे निकालेंगे वो हम इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे, ठीक है। वॉल्यूम और सरफेस एरिया के क्वेश्चन यदि आता है तो पांच नंबर में क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट थर्ड चैप्टर है। थर्ड चैप्टर का नाम आप देख पा रहे हैं मीन वैल्यू, माध्यमान। ये छोटा चैप्टर है काफी, ठीक है, इससे क्वेश्चन एक या दो नंबर में आएगा। नेक्स्ट देखिए फोर्थ चैप्टर न्यूमेरिकल इंटीग्रेशन, संख्यात्मक समाकलन। इसमें देखो आपको तीन टॉपिक दिखाई दे रहे होंगे। पहला टॉपिक है हमारा ट्रिपेजॉइडल रूल, समलंबी नियम। दूसरा टॉपिक है हमारा सिम्पसन वन थर्ड रूल, सिम्पसन का एक बटा तीनवा नियम। और नेक्स्ट टॉपिक है हमारा Simpson three eight rule, Simpson का तीन बटे आठवां नियम। यदि हम पिछले कुछ सालों का एनालिसिस करें तो ये जो लास्ट वाला चैप्टर है फोर्थ, फोर्थ चैप्टर से एक क्वेश्चन पांच नंबर में आपको मिलता ही है। 16, 17, 18, 19 लगातार क्वेश्चन आया है। किसी भी मेथड पे आ सकता है, मींस ट्रिपेजॉइडल रूल से भी आ सकता है, सिम्पसन वन थर्ड से भी आ सकता है, सिम्पसन वन थ्री एट से भी आ सकता है, ठीक है। सिम्पसन वन थर्ड से ज्यादा बार क्वेश्चन आया है पांच पांच नंबर में, ठीक है। इसके अलावा आपका वॉल्यूम एंड सरफेस एरिया तो हम बता ही चुके हैं, डेफिनेट इंटीग्रल भी 2019 की बात करें तो डेफिनेट इंटीग्रल से आपको पांच नंबर का क्वेश्चन मिला था। आ, इसके अलावा आपको ये जो है हमारा न्यूमेरिकल इंटीग्रेशन, 18 में 17 नंबर का क्वेश्चन के क्वेश्चंस आए थे आपके डेफिनेट इंटीग्रल से। सेवनटीन में आठ नंबर का क्वेश्चन था। इसके अलावा आपका न्यूमेरिकल इंटीग्रेशन से 19 में ट्रिपेजॉइडल रूल आया था। सिम्पसन वन थर्ड आपका 18, 17, 16 तीनों में पांच पांच नंबर में आया है, ठीक है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, नेक्स्ट चैप्टर पर। नेक्स्ट चैप्टर से पहले देखिए आ, हम आपको बता देते हैं जितने भी स्टूडेंट्स हैं आ, जो आ, आपको पढ़ाया जाएगा उसका उसके बारे में क्लास की जो जानकारी आपको कहाँ से मिलेगी, इसके अलावा फ्री पीडीएफ नोट्स, उन सब चीज़ों के लिए या कोई भी इंफॉर्मेशन हमें आपको देनी है उन सब के लिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है। टेलीग्राम चैनल का नाम क्या है? टेलीग्राम चैनल का नाम आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ठीक है, स्क्रीन पर लिखा हुआ है JEC Polytechnic सेमेस्टर क्लासेस। देखिए जब आप टेलीग्राम डाउनलोड करेंगे, सर्च कीजिएगा JEC Polytechnic सेमेस्टर क्लासेस तो आपको चैनल मिल जाएगा, आप ज्वाइन कर लीजिएगा चैनल। देखिए ये ध्यान रखें कि आप कोई फेक चैनल ज्वाइन ना कर लें। JEC Polytechnic सेमेस्टर क्लासेस ये हमारा चैनल है, तो इसे इसी को आपको ज्वाइन करना है। आपको कोई भी इंफॉर्मेशन हमें प्रोवाइड करानी है, पीडीएफ नोट्स प्रोवाइड कराने हैं या क्लास का जो शेड्यूल है कि कौन सी क्लास किस टाइम होने वाली है, उस सब की जानकारी आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, ठीक है। चलिए अब हम नेक्स्ट चैप्टर पर चलते हैं। देखो ये यूनिट थोड़ी बड़ी है, टॉपिक्स ज़्यादा हैं, चैप्टर फिफ्थ है, लास्ट चैप्टर है। यदि हम इस चैप्टर की बात करें तो ये चैप्टर 2019 में ही हमारे Syllabus में ऐड हुआ था। 2019 के पेपर में केवल इस चैप्टर से ही 15 नंबर का क्वेश्चन मिला था। ए, आप देख पा रहे हैं चार मेथड दिए गए हैं। पहला मेथड है बाइसेक्शन मेथड, हिंदी में समद्विभाजन विधि कहते हैं। सेकेंड मेथड है आपका रेगुलर फॉल्सी या false position method. Third chapter है न्यूटन रैप्सन मेथड और फोर्थ चैप्टर है गॉस एलिमिनेशन, फोर्थ पॉइंट है मतलब टॉपिक है गॉस एलिमिनेशन मेथड, ये गॉस विलोपन विधि हम इसे कहते हैं। नाइनटीन में आपका रेगुलर फाल्सी से एक क्वेश्चन आपको मिला था, न्यूटन रैप्सन से पांच नंबर में क्वेश्चन आया था और गॉस एलिमिनेशन मेथड से भी पांच नंबर में क्वेश्चन आया था, ठीक है। तो ये सारे टॉपिक्स आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हैं। तो ये हमारी सेकेंड यूनिट खत्म हो जाती है। देखिए थर्ड और फोर्थ यूनिट, दो यूनिट हमारी बचती हैं। मिनिमम इस यूनिट से भी आपको 14 मार्क्स का तो मिलेगा ही, इससे पहली वाली यूनिट से भी और इस यूनिट से भी, उससे ज़्यादा का आ सकता है, ये हम आपको बता ही रहे हैं, ज़्यादा का भी आ सकता है, कम का भी आ सकता है। यदि आप देखिए केवल एक चैप्टर से 15 नंबर का आ जाता है, इसका मतलब ये है कि ज़्यादा का तो आ ही सकता है। क्लियर? आ, देखो जिन्होंने भी आ, अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको आने वाली सभी क्लासेस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। YouTube चैनल का नाम यदि आप हमें देख रहे हैं तो पता ही होगा, फिर भी JEC, JE CLASSES Meerut, ये है हमारे YouTube चैनल का नाम, ठीक है। तो आप अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा और जितने भी देख रहे हैं वो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं हम।
थर्ड यूनिट पर आते हैं हम। थर्ड यूनिट थर्ड यूनिट देखो छोटी सी यूनिट है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री कहते हैं। टू डायमेंशन में लिखा गया है, टू डायमेंशन का मतलब है द्विमीय द्विविमीय मतलब दो डायरेक्शन है, निर्देशांक ज्यामिति। अब इसमें एक ही चैप्टर है सर्किल। सर्किल वृत्त कहा जाता है हिंदी में। सर्किल में हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं, देखो सर्किल की इक्वेशन क्या होती है, जनरल इक्वेशन क्या होती है सर्किल की, तीन पॉइंट से जाने वाले सर्किल की इक्वेशन हम कैसे निकालते हैं, और बाकी सारे क्वेश्चंस भी हम करेंगे जब चैप्टर पढ़ेंगे। बहुत सारे टॉपिक्स हैं जो टॉपिक यहाँ लिखे हुए हैं, equation of circle in standard form, वो तो आप देख ही पा रहे हैं। बाकी हम जब क्लास में पढ़ेंगे चैप्टर को तब डिस्कस करेंगे। इस चैप्टर से भी आपको दस बारह नंबर का भी मिल सकता है और कम का भी आ सकता है। देखो यदि हम बात करें 2019 की, तो 19 में इस चैप्टर से छह नंबर का आया था, 18 में 9 मार्क्स का था और 17 में 8 मार्क्स का इस चैप्टर से आपको मिला था। अब चलते हैं हम लास्ट यूनिट पर अपनी, unit number fourth, coordinate geometry ही नाम है इसका भी। इससे पहली वाली यूनिट हमारी टू डायमेंशन थी, ये यूनिट हमारी थ्री डायमेंशन है, मतलब तीन डायरेक्शन है, एक्स वाई और जेड। इसमें हमें क्या क्या पढ़ना है, देखो आप देख पा रहे हैं तीन चैप्टर है यहाँ पर। पहला चैप्टर है पॉइंट इन स्पेस, दूसरा है प्लेन, तीसरा है straight line. Point in space, point in space में हमें बेसिक जानकारी देनी है इसकी, आ, मतलब थ्री डायमेंशन में किसी पॉइंट को कैसे लिखते हैं, दो बिंदुओं के बीच की दूरी कैसे निकालते हैं, सेक्शन फॉर्मूला क्या है, सेंट्रोइड का कैसे निकालते हैं ट्रायंगल का, इसके अलावा डायरेक्शन कोसाइन, डायरेक्शन रेशियो कैसे निकालते हैं, ये सब हम इसमें पढ़ने वाले हैं। इसके बाद हमारा सेकंड चैप्टर आता है प्लेन। प्लेन क्या है? प्लेन मतलब समतल। प्लेन की इक्वेशन क्या है, इंटरसेप्ट फॉर्म में इक्वेशन क्या है, तीन बिंदु से आने वाली प्लेन की इक्वेशन क्या है, ये सब हम उसमें निकालेंगे। एंगल कैसे निकलेगा दो प्लेन के बीच का, ठीक है। अब हम चलते हैं थर्ड चैप्टर पर। थर्ड चैप्टर है हमारा स्ट्रेट लाइन, सरल रेखा। यहाँ पर भी इक्वेशन कैसे निकलेगी, एक पॉइंट से जाने वाली लाइन की, दो पॉइंट से जाने वाली लाइन की इक्वेशन कैसे निकालेंगे, दो स्ट्रेट लाइन के बीच का एंगल हम कैसे निकालेंगे, इसके अलावा दो स्ट्रेट लाइन के बीच का एंगल कैसे निकालेंगे, प्लेन और लाइन के बीच का एंगल कैसे निकालेंगे। ए, एक आता है इसमें शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, न्यूनतम दूरी, न्यूनतम दूरी हम कैसे निकालेंगे दो लाइन के बीच की, ठीक है। तो ये सब हम स्ट्रेट लाइन में पढ़ने वाले हैं। देखो यदि हम बात करें 2019 की, तो पॉइंट इन स्पेस से हमारा तीन नंबर का आया था, 18 में पॉइंट इन स्पेस से एक नंबर का था, 17 में पांच नंबर का था। प्लेन में भी 19 में दो नंबर का आया था, 18 में भी टू मार्क्स, 17 में फाइव मार्क्स। स्ट्रेट लाइन में भी आपका 2019 में टू मार्क्स, 18 में थ्री मार्क्स, 17 में टू मार्क्स, ठीक है। फिर 2016 में फाइव मार्क्स का था, ठीक है। तो ओवरऑल ये यूनिट भी आपकी कम से कम 10 नंबर की आपको मिल जाएगी, 10 से ज्यादा की भी आ सकती है, ठीक है। तो देखिए आपको ये सब चीज़ें मतलब जितना भी था हमारा टॉपिक हमने सब डिस्कस किया, जित Syllabus में जितने भी टॉपिक्स थे। अब आ, आपको क्या करना है, हम आपको नेक्स्ट क्लास में आ, जब हम क्लास शुरू करेंगे Syllabus क्या पढ़ाएंगे, देखो हम आपको फर्स्ट यूनिट से स्टार्ट मतलब फर्स्ट यूनिट पढ़ाएंगे, फर्स्ट यूनिट स्टार्ट करेंगे हम नेक्स्ट क्लास में। फर्स्ट यूनिट में पहला चैप्टर हमने आपको बताया था इंटीग्रेशन। तो इंटीग्रेशन के लिए आपको जो हमारा पहला वाला था डिफरेंशिएशन, वो आना जरूरी है। तो आप जब क्लास में आएंगे तो थोड़ा सा डिफरेंशिएशन पढ़कर आइएगा ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, जब हम पढ़ाएं तो आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। देखिए शेयर आप कर दीजिएगा, यदि आपको क्लासेस अच्छी लगती हैं तो आप लाइक भी कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि जितनी भी क्लासेस आपको मिले आपको सबका नोटिफिकेशन मिल जाए पहले ही और आप टाइम से क्लासेस को देख पाएँ। चलिए फिर मिलते हैं आपसे हम नेक्स्ट क्लास में इंटीग्रेशन के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखिए, अपना और अपने परिवार का दोनों का ध्यान रखिए। जैसे कि आप जानते ही हैं, देखिए कोविड फिर से अपना नया नए रूप के साथ वापस आ गया है, तो आप अपना ध्यान रखिए, अपना ध्यान रखेंगे तभी आप अच्छे से पढ़ पाएंगे। ठीक है, चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में इंटीग्रेशन के साथ। तब तक के लिए आप ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।